नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास बड़ी खबर में। काफी समय से हम लोग राजस्थान का जिक्र कर रहे हैं। जी हाँ, राजस्थान में जल्द ही चुनाव होने वाले हैं और चुनावों से पहले राजस्थान कांग्रेस में हालात ठीक नहीं हैं। दरअसल देखा जा रहा है कि गहलोत के करीबियों ने भी अब इस्तीफा देना शुरू कर दिया है। जिस तरह से गहलोत के करीबी पार्टी से अलग हो रहे हैं, गहलोत का साथ छोड़ रहे हैं, ऐसे में गहलोत की मुश्किलें तो बढ़ रही हैं, लेकिन सवाल ये बनता है कि क्या आने वाले वक्त के अंदर sachin pilot को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है या दी जाने की तैयारी है, और अगर sachin pilot को बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी जाएगी तो इसका कितना नुकसान उठाना पड़ेगा। फिलहाल सीधे तौर पर यह देखा जा रहा है कि एक और जहां पायलट गुट बहुत बड़ी तैयारी कर रहा है राजस्थान चुनाव से पहले, दूसरी तरफ गहलोत गुट लगातार गिरता चला जा रहा है। हालांकि कांग्रेस पार्टी आलाकमान sonia gandhi की नजर पूरे तरह से बनी है। सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि फिलहाल, आ, जिस तरह की स्थिति बनी है वो सीधे तौर पर यह बता रहा है कि या तो गहलोत गुट पूरी तरह मटियामेट हो जाएगा या फिर sachin pilot गुट अपनी बड़ी शक्ति दिखाएगा। sachin pilot और गहलोत गुट के बीच चल रही अंदरूनी लड़ाई का असर अब पार्टी पर दिखना शुरू हो चुका है। दरअसल मौजूदा समय के जो हालात हैं, मौजूदा समय की जो स्थिति है वो कांग्रेस पार्टी के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि ये जरूर देखा जा रहा है कि एक और जहां अगर sonia gandhi पायलट को नाराज करती हैं, पायलट की अनदेखी करती हैं, तो इसका बड़ा खामियाजा उन्हें उठाना पड़ सकता है। तो पायलट गुट पूरी तरह से तैयार है। अगर कांग्रेस में बात बन जाती है तो ठीक है, अगर बात नहीं बन पाती तो शायद वो पार्टी से अलग हटकर कोई कदम उठाने की तैयारी कर सकते हैं। तो यहां पर sachin pilot गुट जिस तरह से एक्टिव हो चुका है, जिस तरह से लगातार वो तैयारी कर रहे हैं, तो ये माना जा रहा है कि इस वक्त sonia gandhi के लिए या तो परिवारवाद को चुनना है या फिर चुनाव को चुनना है। कांग्रेस पार्टी अभी तक परिवारवाद को चुनती आई है और यही परिवारवाद कांग्रेस पार्टी के लिए एक अभिशाप बना हुआ है। गहलोत sonia gandhi के करीबी हैं और गहलोत पर बड़ा दांव सोनिया हमेशा से खेलती रही हैं। फिलहाल sachin pilot काफी वक्त से कांग्रेस पार्टी में जुटे हुए हैं, जुड़े हुए हैं, युवा नेता हैं, पार्टी को लेकर बहुत वक्त से आगे भी चल रहे हैं। यही वजह है कि राजस्थान की जनता खुलकर sachin pilot के समर्थन में बात कर रही है और sachin pilot को 36 कौम का नेता भी कहा जाता है। sachin pilot पर लगातार जिस तरह जनता अपना विश्वास जता रही है, जनता जिस तरह sachin pilot पर विश्वास रख रही है, इसके कई मायने निकाले जा रहे हैं कि जनता एक और जहां sachin pilot को अपना नेता मान चुकी है तो गहलोत जबरदस्ती करने का काम कर रहे हैं। हालांकि ये देखना बहुत ज्यादा दिलचस्प होगा कि क्या अगर sachin pilot कांग्रेस पार्टी से खुद को अलग कर भाजपा की तरफ चले जाते हैं, तो वही जनता का समर्थन और विश्वास यहां भी मिलेगा या फिर बढ़ता नजर आएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।